दोस्तों, आगामी दिवाली यानी नवंबर के आसपास राजस्थान प्रदेश में एक बार फिर चुनावी घमासान होने जा रहा है। जैसे कि लगभग पिछले पाँच छः इलेक्शन चुनावों से परंपरा रही है, एक बार भाजपा, एक बार कांग्रेस, एक बार भाजपा, जो तमिलनाडु की परिपाटी है, लगभग उसी तरह राजस्थान में सत्ता परिवर्तन हर चुनाव के बाद होता रहता है। इस बार भी कुछ माहौल इसी तरह का वहाँ पे लग रहा है। वर्तमान राज्य सरकार के खिलाफ, विशेषकर मुख्यमंत्री जी के व्यक्तिगत खिलाफ वहाँ की जनता का जो साढ़े सात करोड़ जनता में मैं आक्रोश देखता हूँ, वहाँ जब जब भी राजस्थान जाने का मौका मिलता है तो मुझे लगता है कि भाजपा अपने तमाम प्रयत्नों की परिकाष्ठा के बावजूद इस बार पुनः सत्ता में वहाँ पे काबिज होना उनका बड़ा मुश्किल नज़र आता है। क्यों ये चीज़ बनी, ये क्यों हवा बनी, ये किसी के समझ के बाहर है। सरकारें जिस तरह से साधारण तरह से काम करनी चाहिए उस तरह से सरकार का काम भी चल रहा है। कोई बहुत बड़ा घोटाला या बहुत बड़ी चीज़ वर्तमान भाजपा सरकार के खिलाफ वहाँ सामने भी नहीं आई, लेकिन माहौल निश्चित रूप से बुरी तरह से ये वर्तमान वहाँ के राज्य के नेतृत्व और वहाँ की वर्तमान सरकार और उनके मंत्रियों के खिलाफ है। आज जब हमने देखा कि वहाँ के नगर पालिका हो या महानगर पालिका हो या पंचायत के चुनाव हो, एक बहुत बड़े पैमाने पर भाजपा को एक शर्मनाक हार का सामना लगभग हर जिले में और हर विभाग में राजस्थान में करना पड़ा। और उसी के चलते अगर हम चुनाव का सामना करने जा रहे हैं तो निश्चित रूप से भाजपा के लिए एक सोचने का एक विषय है, एक चिंता का विषय होना चाहिए। दूसरी तरफ हम देखें कांग्रेस, तो जब पिछला चुनाव हार गए उसके तुरंत बाद एक सचिन पायलट के रूप में कांग्रेस ने एक युवा नेतृत्व देने का कोशिश किया प्रदेश अध्यक्ष के रूप में। निश्चित रूप से पायलट ने युवा लोगों को लेकर पूरे राज्य का भ्रमण किया, राज्य में एक संघर्ष की ज्वाला को भी उन्होंने जगाया, एक संघर्षशील व्यक्तित्व में के रूप में एक अपना युवा नेतृत्व के रूप में अपनी एक छवि भी बनाई। लेकिन आज जब हम जनता के बीच में जाते हैं और जो थोड़ा बहुत भी राजनीति की को सम, राजनीति राजस्थान की समझते हैं, वो ये जानते हैं कि अशोक गहलोत की पकड़ एक राजनीति के अंदर राजस्थान में एक अपना ही एक अलग पहचान रखती है। अशोक गहलोत नस नस को राजस्थान की राजनीति को जानते हैं और आज अगर कांग्रेस अशोक गहलोत को अलग किनारे करके कोई चाहे कि राज ने राजस्थान में अपने आप को वापस पुनर्स्थापित कर पाए, मुझे मेरे जैसे एक राजनीतिक कार्यकर्ता और समझ रखने वाले विचार विचारक के लिए मन में एक बात उठती है कि बहुत टेढ़ी खीर वाला मामला है, क्योंकि अशोक गहलोत के बिना कांग्रेस की कल्पना आज की तारीख में करना राजस्थान जैसे प्रदेश के अंदर एक बेमानी बात होगी। और इसलिए अगर कोई भी सामूहिक नेतृत्व वाली बात रा, राजस्थान के अंदर कांग्रेस की तरफ से आती है, जहां पे सचिन पायलट भी हों, अशोक गहलोत जी भी हों, सीपी जोशी जी भी हों, मोहन प्रकाश जी हों, ये तमाम जो वहां के स्थापित नेतृत्व है कांग्रेस के, वो विभिन्न जाति वर्ग, कोई ब्राह्मण वर्ग से आता है, कोई माली वर्ग से आता है, कोई गुर्जर वर्ग से आता है, कोई जाट समुदाय से आता है, इन सब को लेकर के एक सामूहिक नेतृत्व की वहां पर जब मसाल जगेगी तब हम समझते हैं कि राजस्थान में जो एक माहौल बना है वसुंधरा जी के खिलाफ, आज माहौल है वसुंधरा जी के खिलाफ, कांग्रेस के पक्ष में नहीं है, लेकिन उसको अपने पक्ष में करने के लिए कांग्रेस को निश्चित रूप से एक अपनी आप एक छाप बनानी पड़ेगी, अपने एक संघर्ष वहां पे उनको करना पड़ेगा, जो आज दुर्भाग्य से चुनाव को तीन महीने बाकी रह गए नजर नहीं आ रहा। आज तमाम कांग्रेस के नेता सपने में हैं कि अगर वसुंधरा हारेगी तो हम जीतेंगे, ऐसी बात नहीं होती है। देश की जनता है, काफी अनुभव रखती है, देश की जनता जानती है कि अगर किसको हटाना है तो किसको लाना है। दिल्ली में भी कांग्रेस इसी सपने में जी रही थी। हुआ ये कि देश की तूफानी जीत के बाद मोदी जी चार महीने बाद दिल्ली में गच्चा खा गए, सत्तर में से सड़सठ सीट हार गए, लेकिन कांग्रेस वहां पे नहीं जीत पाई क्योंकि जनता जानती थी कि कांग्रेस को वो झेल चुकी थी, जनता जानती थी कि विकल्प किसको देना चाहिए। इसी के चलते उन्होंने आम आदमी पार्टी को वहां पे सड़सठ सीटें दे दी, कांग्रेस देखती रह गई, सपने उनके अधूरे रह गए। कहीं इस तरह राजस्थान में भी कोई तीसरा चौथा विकल्प बनकर कांग्रेस के सपनों को अधूरा ना रख दे, क्योंकि हमने देखा है वहां पे हनुमान बेनीवाल और घनश्याम तिवारी जैसे लोग तीसरा विकल्प खड़ा करने में तय, अपनी पूरी तैयारी में लगे हैं। थोड़ा सा उनको झटका लगा जब किरोड़ी लाल मीणा जैसा एक कद्दावर नेता वापस विपक्ष की राजनीति छोड़ करके बीजेपी में शामिल होकर राज्यसभा का सदस्य बन गया। लेकिन घनश्याम तिवारी और हनुमान बेनीवाल, जाट और ब्राह्मण अगर ये जुड़ जाते हैं और राजपूतों का साथ करनी सेना या इत्यादि उनको मिल जाता है, तो मैं समझता हूं कि कांग्रेस के सपने कहीं अधूरे न रह जाएं और सत्ता परिवर्तन होने के बावजूद कहीं सत्ता में कोई तीसरा विकल्प न आ जाए। इसलिए आने वाले दिनों में कांग्रेस को एक सामूहिक नेतृत्व और जमीनी संघर्ष, इन दोनों को सहारा लेकर अपने आप को वहां पे स्थापित करना पड़ेगा। मुझे आशा और विश्वास है कि नवंबर में जो एक चुनावी युद्ध वहां पे होने जा रहा है, उसमें अंतोगत्वा राजस्थान की साढ़े सात करोड़ जनता और उनके सपने की विजय होगी। जब जब हम वहां के लोगों से बात करते हैं जो राजनीति में रुचि रखते हैं, निश्चित रूप से मोदी जी के प्रति उनका रुझान अब भी है। मोदी जी से वो नाराजगी वो नहीं है जितनी वसुंधरा जी से है। तो अगर ये चुनाव, चूंकि पिछला जो चुनाव था जब वसुंधरा जी जीत के आई, एक सौ बासठ के करीब सीट लाई थी और अशोक गहलोत जी की सरकार हारी, तब वो वसुंधरा जी की व्यक्तिगत जीत मानी जाती थी। लेकिन अब अगर ये जो चुनाव है, क्योंकि उसके बाद जो चुनाव लोकसभा का हुआ, 25 की 25 सीट राजस्थान की लोकसभा की जो थी वो मोदी जी और वसुंधरा जी की संयुक्त लोकप्रियता के चलते आई। अब जो वसुंधरा जी की तो कोई लोकप्रियता वहां है नहीं है, तो कोई भी एक जानकार या न जानकार व्यक्ति भी जो राजनीति में थोड़ी बहुत भी पकड़ रखता है वो आराम से कह सकता है। अगर मोदी जी की बात को और उनकी छवि को एक बार फिर अच्छी तरीके से और एक वास्तविकता के साथ अगर राजस्थान की जनता के बीच में स्थापित, पुनर्स्थापित किया जाए तो मैं समझता हूं बीजेपी अब भी अपने आप को कहीं ना कहीं इस युद्ध में मजबूती के साथ खड़ा कर सकती है। जय हिंद।